गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आज एक नई वीडियो में जो कि है यूएफआई के ऊपर। दोस्तों, मैंने ये एक नया यूएफआई का सेटअप बनाया है, जो कि आप देखेंगे ना, मेन टूल जो यूएफआई का होता है और इसका लाइट टूल, मैंने एक ही बारी में दोनों को चला रखा है। बार बार इसे मतलब अलग अलग पोर्ट में लगाना उतारना लगाना उतारना वो वाला सिस्टम नहीं है। एक ही यूएसबी केबल से, जैसे ये केबल जा रही है और सीधा इसके अंदर लग रही है, ये एक ही केबल से मैंने इन दोनों को चला रखा है। और साथ में मैंने इसमें ऐड किया है जो कि है यूएसबी हब। यूएसबी हब से मैंने दोनों पोर्टों को चला रखा है। तो इसमें फ़ायदा ये है, मैं वीडियो बनाने का सारा मोटिव जो ये था कि आपको एक अच्छी जानकारी दूं। मैंने ये आ, आ, इसलिए ये बनाया क्योंकि कई लोगों के क्वेश्चन थे मेरे दोस्तों के कि जैसे हम ये लाइट बॉक्स को ई एम एम सी करते टाइम हम जब ऐड करते हैं तो वो बार बार डिस्कनेक्ट हो जाता है, डिस्कनेक्ट हो जाता है या कनेक्ट नहीं होता, अच्छे से कनेक्ट ही नहीं होता, तो प्रॉब्लम आती है बहुत सारी। तो अभी ये मैंने इसको फिक्स कर दिया है। ये इसके मेन बॉक्स को इस पीसीबी एक्रेलिक शीट में पूरा जाम कर दिया है, इस पर फिक्स कर दिया है। और इसका जो लाइट बॉक्स है उसे भी मैंने इसे जाम कर दिया है। और प्लस ये बॉक्स मैंने दो, एक तो मिला था मेरे को यूएफआई के साथ, एक मैंने अलग से लिया है, इसको हमेशा के लिए इनको भी फिक्स कर दिया है। अब देखो इसमें दो दो लगाने का फ़ायदा ये है कि आपका जो ये लाइट वाला अडेप्टर है ये बार बार डिस्कनेक्ट नहीं होगा। इसको लगा है तो ये लगे में हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। और इसका वर्क वर्क करने का वो आपको वो भी सिस्टम दिखाता हूँ मैं कि ये कैसे वर्क करता है। जैसे कि अभी ये लगा हुआ है तो इसमें देखिए नो लिमिट अभी नहीं आ रहा है लैपटॉप में, और इसमें मेन टूल चल रहा है। अभी ये वाला हिस्सा चल रहा है, ये वाला, ये वाला, ठीक है ना। और जैसे ही लाइट अडेप्टर चलाना है तो मैंने क्या किया है, यहाँ पे स्विच लगाया है। अब मैं जैसे ही इसे प्रेस करूँगा ये लाइट जल गई और ये देखिए ये नो लिमिट आ गया, ये लाइट अडेप्टर चल गया। और इसकी स्पीड इतनी है, देखिए इसमें वो एक ऑन करते टाइम फॉर्मेटिंग का ऑप्शन आता है, वो भी नहीं आता, एक सेकंड से भी पहले ये ऑन हो जाता है। देखिए इसकी स्पीड देखिए, जैसे कि मैं यहाँ से बंद कर रहा हूँ और ये देखिए यहाँ पे ये दोबारा से नॉर्मल अडेप्टर चल गया। अब मैं जैसे यहाँ से प्रेस करूँगा, देखना स्विच का साउंड आएगा आपको। मैंने ये दबाया और ये देखिए एक सेकंड से भी पहले ये चल गया। तो ये चीज़ आप मैनुअली जब इस अडेप्टर को यूएसबी में ऐड करते हैं तो बहुत सारी दिक्कतें आती है। तो ये दिक्कतें इसमें नहीं आएंगी। ये अगर आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं, बहुत इजी है इसे बनाने में। तो मैंने क्या किया है, ये जो लाइट वाला अडेप्टर है इसकी पाँच वोल्ट की जो इसको वोल्टेज मिलती है, मैंने उसके ऊपर स्विच लगा दिया। बाकी कनेक्शन सिमिलर है, सारे बीच में जा रहे हैं। और यूएसबी हब लगाया मैंने, जिससे एक ही यूएसबी वायर से दोनों कनेक्ट हैं, दोनों कनेक्ट है और बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहे हैं। ये देखिए इसकी स्पीड जो है ना, ये बहुत बढ़िया है। और सिंगल टाइम भी ये मतलब ऐसे नहीं दिखाएगा कि कनेक्ट नहीं हुआ। ये जितनी बार देखिए मैं दबा रहा हूँ उतनी बार एक सेकंड से भी पहले ये ऑन हो जा रहा है। देखिए इसकी स्पीड। तो इसमें रीड और राइट का मैं वो भी दिखाऊंगा आपको, ये रीड राइट कितनी देर में कर रहा है। अब जैसे कि मैं इसको लाइट वाले अडेप्टर में ई एम एम सी लगी हुई है, तो मैं इसे कनेक्ट करता हूँ। इसे मैंने बॉक्स को चालू कर दिया है, तो मैं दिखाता हूँ। मैंने एक मिनट, मैंने इसे अच्छे से नहीं किया था, अभी ये ये किया मैंने। ये देखिए एक ही बारी में ये कनेक्ट हो गया। अब इसकी स्पीड भी आपको दिखाता हूँ, इसकी स्पीड क्या आ रही है और ये आठ जी बी को कितना टाइम लेता है। जैसे कि मैं इसका यूज़र वाला पार्ट करता हूँ, बूट वन बूट टू और E X D C X D तो फटाफट हो जाता है। अब देखिए मैं इसका यूज़र वाला पार्ट कर रहा हूँ, इसे हम रीड करते हैं।
जैसे कि मैंने ये रीड दबाया और ये लोकेशन मांग रहा है, तो मैं इसे कहीं पे भी डाल देता हूँ। जैसे कि मैं इसे डाल देता हूँ दोबारा से, चलो मैं इसको डेस्कटॉप पे ही करता हूँ सेव। तो मैं ये आइडेंटिफाई कर रखा है और मैं इसे रीड दबाता हूँ तो ये लोकेशन मांग रहा है। मैं इसे डेस्कटॉप पे करके सेलेक्ट कर देता हूँ और ये देखिए सेलेक्ट करते ही ये देखिए कितनी जल्दी से हो रही है फाइल। पैंतीस एम बी पी एस की इसकी स्पीड आ रही है और तीन मिनट में ये रीड भी कर देगी। इसकी स्पीड बहुत अव्वल आती है, बहुत ज़बरदस्त। और ये लाइट लाइट वाले अडेप्टर से ये हो पा रहा है। ये बहुत ज़बरदस्त स्पीड दिखा रहा है। ये देखिए आप, स्पीड छत्तीस एम बी पी एस के आसपास ये उठा रहा है और इसमें दो मिनट रह गए, मतलब तीन मिनट में आठ जी बी ये कर रहा है। तो मेरे ख्याल से ये माड़ा नहीं है, इसकी स्पीड बढ़िया आ रही है और डिस्कनेक्ट नहीं होता। ये एक बार भी डिस्कनेक्ट नहीं होएगा, पूरी फाइल करके ही छोड़ेगा। कई बार इसमें कई सारे एरर आते हैं तो वो उसका कोई चक्कर ही नहीं है। ये मस्त तरीके से इसे रीड और राइट करता है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होएगी। ये मैंने जो आपके साथ नॉलेज शेयर करी है, आपके भी शायद काम आएगी। तो आप भी इस तरह का एडेप्टर बना सकते हैं, जो कि बहुत आसान है बनाना। मैंने इसे पूरा एक एक्रेलिक शीट को कटिंग करके उसके ऊपर बना दिया है। इससे अडेप्टर की जो लाइफ है ना, वो भी बढ़ जाएगी कभी। तो थैंक यू दोस्तों।